Hello everyone, my name is Milap Gupta and you are watching me on my YouTube channel English with Milap. दोस्तों आज का ये वीडियो बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग है क्योंकि आज का टॉपिक हमारा है gerund का, gerund Vs Present participle. देखिए gerund क्या है वो तो इस वीडियो में हम सीख ही लेंगे आज, लेकिन पहले ये समझना है ये present participle होता क्या है। बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है। मैं यहाँ पर present participle के बारे में कुछ बताऊं इससे पहले छोटा सा वाक्य बताता हूं। जब मैं अपने लर्निंग डेज में था, जब मैं इंग्लिश को सीखता था, वहां पर इंग्लिश सीखने के बाद मैंने टेंसेस सीखे, नो एक्शन सीखे, मॉडल सीखे, उसके बाद एक्टिव पैसिव सीख लिए। उसके बाद भी इंग्लिश जब मैं बोलता था तो काफ़ी जगह मैं अटक जाता था। और उस दौरान मेरे को अचानक टीचर ने एक टॉपिक करवाया जिस टॉपिक का नाम था gerund, और जो टॉपिक आज मैं आप लोगों के सामने प्रेजेंट कर रहा हूं। इस टॉपिक को सीखने के बाद यकीन मानना दोस्तों कि मेरी इंग्लिश के अंदर 30 से 40% इंप्रूवमेंट हो गया। और ये इंप्रूवमेंट बहुत जल्द आपके अंदर भी हो जाएगा just after 10 minutes watching this video very carefully. It is very very important video for you guys. अब इस इंपॉर्टेंट वीडियो के अंदर सबसे बड़ी चीज क्या है जो इस वीडियो को समझना है, वो ये है कि आपने वर्ब्स तो देखी होंगी, वर्ब्स तो आप जानते ही होंगे, सब्जेक्ट होता है, वर्ब होती है, हेल्पिंग वर्ब होती है, ऑब्जेक्ट होती है, और हमारे सेंटेंसेस बन जाते हैं। और ग्रामर के अलग अलग टॉपिक्स हैं जिसके अकॉर्डिंग हम सेंटेंस को समझते रहते हैं। और इतने दिन, इतना समय, इतनी क्लासेस निकल गई, लेकिन आज तक इंग्लिश को सही से समझ नहीं पाए हम। तो इस gerund के टॉपिक को समझने के बाद मैं यकीन के साथ कह सकता हूं कि आपकी इंग्लिश की बोलने की कला में बहुत जबरदस्त निखार आने वाला है। इंग्लिश ना बहुत ईजी लगेगी, 30-20% का ना इजाफा आपको अभी से दिखाई देगा आफ्टर वॉचिंग दिस वीडियो, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको यह बताना चाहूंगा कि present participle होता क्या है, राइट। Present participle हर वो वर्ब होती है जिसमें आईएनजी लगी हो। अगर किसी वर्ब के अंदर आईएनजी लगी है तो वो present participle होता है। बात क्लियर हो गई? यानी कि आप ये समझ लीजिए कि आईएनजी अगर लगा हुआ है किसी के साथ तो वो present participle है, इसको बोलते हैं present participle. अब बात करते हैं gerund की। Gerund Vs Present participle कैसे समझेंगे? मैंने यहां पर तीन वर्ब लिखी हुई हैं, लेकिन एक ही है, तीन तरह से लिख दी। जैसे एक डांसिंग लिखी हुई है, सेम डांसिंग यहां भी लिखा हुआ है, सेम डांसिंग वहां भी लिखा हुआ है। अब कई ऐसे सेंटेंसेस होते हैं जिसमें डांसिंग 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 ये आएगा, लेकिन हर जगह इनका अलग अलग यूज होता है, हर जगह इसकी हिंदी बिल्कुल डिफरेंट होगी। और यही कला आज आपको सीखनी है मुझसे, राइट। तो देखिए सबसे पहले यहां पर हम पहले इसको लेंगे डांसिंग। ये dancing as a verb use कैसे होती है, dancing as a noun use कैसे होती है, यानी कि यहां पर इसकी हिंदी कुछ और होगी, और डांसिंग एज एन एडजेक्टिव कैसे यूज होगी। तो इस वीडियो के अंदर आपको यह समझना है। सबसे पहले हम वर्ब के केस में समझते हैं कि dancing as a verb use कैसे करते हैं सेंटेंस के अंदर, राइट। जब आपके हिंदी के सेंटेंस के अंदर जैसे डांस का मतलब क्या होता है? नाचना, राइट। तो नाच रहा है, नाच रहा, नाच रही, नाच रहे, कुछ ऐसी सेंस आती है जिसमें रहा रही आए हिंदी के अंदर, तो वो आपका कॉन्टिन्यूअस टेंस होता है। ये तो बिल्कुल क्लियर सी बात है। तो सबसे पहले इस टॉपिक को क्लियर करते हैं। अब यहां समझना क्या है वो देखिए, ये एक क्रिया का काम करना, इसका मतलब काम क्या है? इसका काम है एक क्रिया का काम करेगी आपके सेंटेंस के अंदर। दूसरा पॉइंट, सभी कॉन्टिन्यूअस टेंस में ये यूज होगी, तो ये एज अ वर्ब यूज होगी, राइट। सेंटेंस देखें, इसका एग्जाम्पल में मैं आपको सेंटेंस दिखा रहा हूं। देखिए, जैसे मैं लिखूं I am और मैंने लिखा डांसिंग, इसका मतलब हो गया मैं नाच रहा हूं, I am dancing, right. एक एग्जाम्पल और देखते हैं। मान लो मैंने लिखा we were we were playing, तो इसकी हिंदी क्या बनी? हम खेल रहे थे। लेकिन देखिए, मैं नाच रहा हूं, हम खेल रहे हैं, दोनों में रहा रहा आ गया। अब एक हम देखते हैं फ्यूचर का टेंस। अब फ्यूचर का सेंटेंस बनाता हूं मैं। देखिए, जैसे हमने लिखा दे विल बी, ये हो गया future continuous tense, they will be laughing, they will be laughing, और फिर मैंने लिख दिया टुमारो, यानी कि कल वो हंस रहे होंगे। तो रहे रहे रही आ गया ना ये। जब आपके सेंटेंस के अंदर हिंदी के अंदर रहा रही रहे आए वर्ब के साथ, तो आप समझ लीजिए कि आपकी जो वर्ब है आईएनजी फॉर्म में है और वो एज अ वर्ब यूज हुई है सेंटेंस के अंदर। ये तो बहुत ही कॉमन सा था, एक क्रिया का काम करेगी, सभी कॉन्टिन्यूअस टेंस में होगी। सिंपल हो गया, बिल्कुल क्लियर। ओके, अब चलते हैं पॉइंट नंबर टू की तरफ। यहां पे डांसिंग को एज अ नाउन कैसे यूज करेंगे। देखिए, कई ऐसे सेंटेंसेस है ना, जैसे मैं बोलूं नाचना मेरा शौक है। अब इस सेंटेंस के अंदर नाचना, मैंने ये नहीं बोला मैं नाच रहा हूं, सब्जेक्ट कोई क्रिया नहीं कर रहा, मैं यहां पर इसे एज अ नाउन यूज कर रहा हूं। इसकी पहचान समझो, सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट के रूप में होगी ये सेंटेंस के अंदर 90% केसेस के अंदर। ये सब्जेक्ट होगी या फिर ऑब्जेक्ट के रूप में सेंटेंस के अंदर होगी, अभी करके देखेंगे। दूसरा पॉइंट आपको ध्यान रखना है, ग्रुप ऑफ वर्ड्स हो सकते हैं तो जीरंड फ्रेज में भी वो हो सकती है। अब इसका एग्जाम्पल देखेंगे कैसे, लेकिन आपको समझना है नाचना, पढ़ना, जैसे मैं बोलूं पढ़ना मेरा शौक है, नाचना मेरी हॉबी है, इस तरह के सेंटेंसेस जब बोलते हैं, जैसे मैं बोलूं कि आ, आ, उड़ना पक्षियों का काम है, देख रहे हैं कैसे सेंटेंस बोल रहा हूं मैं, उड़ना, मैंने वर्ब को पहले ही लगा दिया, लेकिन एज अ वर्ब यूज नहीं करा है मैंने, यहां पर एज अ नाउन यूज करा है। ऐसे सेंटेंसेस के अंदर वर्ब के साथ आईएनजी का यूज होता है। करके देखते हैं और फिर इसकी प्रैक्टिस भी आप बाद में करके देखना। ना ने नी से पहचान इसकी होगी सेंटेंस के अंदर, शुरुआत ही सेंटेंस की ना ने नी से हो जाएगी वर्ब के साथ। जैसे मैं बोलूं चलना मेरा काम है, तो मैं क्या बोलूंगा, चलना मेरा काम है, सेंटेंस बनाऊंगा मैं चलना। अब चलने की इंग्लिश क्या होती है, वॉक, तो मैं बोलूंगा वॉकिंग।
वॉक में मैं लगा दूंगा ING, walking is my duty, यानी कि इंसान का काम है चलना, वो रुकता नहीं है कभी भी। समय भी कहता है चलना मेरा काम है, मैं तो सिर्फ चलता ही रहता हूं। वॉकिंग इज माई ड्यूटी, चलना मेरा काम है। अब यहां पर समझने वाली बात क्या है, इज के बाद यानी कि जो इज एम आर जो भी लगेगा, जो भी आपकी हेल्पिंग वर्ब या वर्ब कह लो, कुछ भी कह लो, ये इसके बाद जो लगा हुआ है वहां पर कोई भी क्रिया नहीं हो रही। लेकिन यहां पर वॉकिंग तो एक क्रिया है ना, वॉक एक चलना, ये तो एक वर्ब है ना। यहां पर देखिए वर्ब के साथ आईएनजी लगी हुई है, लेकिन ये एज अ नाउन यूज हुआ हुआ है, चलना मेरा काम है। अब मैं आपसे बोलूं कि सेंटेंस लेते हैं ये वाला डांस, मैं बोलूं नाचना मेरा शौक है, नाचना मेरा शौक है, तो मैं क्या बोलूंगा, अब मैं नाच तो नहीं रहा ना, तो मैं क्या बोल रहा हूं, नाचना मेरा शौक है, तो मैं बोलूंगा डांसिंग इज माय, अब शौक, शौक यानी कि मैं हॉबी हो सकती है, पैशन हो सकता है, तो मैंने क्या बोला, डांसिंग इज माय हॉबी। इस तरह के सेंटेंस आप देखो, डांस में आईएनजी लगा हुआ है, बट ये एज अ वर्ब काम नहीं कर रही यहां पर, ये कैसे काम कर रही है, एज अ नाउन काम कर रही है। दिस इज कॉल्ड gerund, ये होते हैं gerund. इसके अलावा आपको पता है इनकी जब हिंदी बनाओगे आप, तो हिंदी में जब ये वर्ब बोलोगे तो वर्ब के लास्ट में ना आएगा, ना नी नहीं आएगा, बस आप समझ जाना कि आपके gerund वाले सेंटेंसेस हैं। 90% केसेस में या तो सब्जेक्ट होंगे या फिर ऑब्जेक्ट के रूप में काम करेंगे, राइट। तो यहां पर आपने ये सेंटेंस देखा, जैसे इस तरह इस जगह पर देखा आपने, यहां पर हमने वर्ब के साथ आईएनजी यहां भी लगाई हुई है, लेकिन यहां पे सेंटेंस में रहा रही रहे का यूज हो रहा है, राइट। सी ठीक उसी तरीके से यहां पर भी हम वर्ब में आईएनजी लगा रहे हैं, लेकिन यहां पर हिंदी हो रही है ना नी ने, और सेंटेंस के शुरुआत में ही हम वर्ब को लगा रहे हैं आईएनजी के साथ। एक एग्जांपल और दिखाता हूं मैं आपको। मान लीजिए हम ऐसा सेंटेंस लेते हैं जिसमें ग्रुप ऑफ वर्ड्स आ जाए, जैसे मैं बोलूं कि रीडिंग, अब रीडिंग तो मैंने वर्ब के साथ आईएनजी लगा दी, लेकिन मैं आगे और कुछ भी लिखना चाहता हूं, तो मेरे को क्या बनाना है, ग्रुप ऑफ वर्ड्स अगर आ जाते हैं तो भी ये क्या हो जाएगा, gerund फ्रेज हो जाएगा, gerund फ्रेज। तो मैं बोलूंगा reading old books, reading old books is my passion. मैंने क्या बोला, reading old books is my passion. अब यहां से देखो यहां तक, रीडिंग ओल्ड बुक्स तक, ये जो देख रहे हैं ना आप, तो ये ग्रुप ऑफ वर्ड्स हो गए। तो है ये भी gerund, लेकिन ये gerund फ्रेज बन गया एक। जब जब एक वर्ब के साथ और भी वर्ड्स हो जाते हैं या ग्रुप ऑफ वर्ड्स आ जाता है, तो उसे gerund नहीं gerund फ्रेज बना देते हैं। तो मैंने बोला रीडिंग ओल्ड बुक्स, पुरानी किताबें पढ़ना, देखो फिर आ गया ना, पुरानी किताबें पढ़ना है, है इज है मेरा पैशन, मेरा जुनून, यानी कि पुरानी किताबें पढ़ना तो मेरा जुनून है, इस तरह से आप बोल सकते हो, राइट। अगर आपको और भी इस तरह के कई सेंटेंसेस बनाने हैं तो आप वो बना के देख सकते हैं। जैसे आसमान में उड़ना तो पक्षियों का काम है, झूठ बोलना तो तेरी आदत है। कैसे बनाएंगे? अब मैं किसी को बोल रहा हूं, मैं नहीं बोलता तू झूठ बोलता है, मैं उसे ये बोलना चाहता हूं झूठ बोलना तो तेरी आदत है। तो झूठ बोलना अगेन बोलना, तो इस सेंटेंस को कैसे बनाएंगे? इस तरह के सेंटेंसेस जब आप इंग्लिश में बोलने लग जाते हो ना, तो सामने वाला ना गदगद हो जाता है कि यार इंग्लिश तो जबरदस्त है। तो यहां पर कैसे बोलेंगे? झूठ बोलना तो तेरी आदत है। तो यहां पर आप बनाइए सेंटेंस, पहले बनाइए, आप क्या लगाएंगे? पहले अपना gerund लगाइए, झूठ बोलना। अब झूठ बोलना क्या होता है? यानी कि झूठ बोलना ही लाइंग होता है। तो आप लगाएंगे लाइंग, लाइंग इज योर, और आदत की क्या? Habit, lying is your habit. इस तरह से आप सेंटेंस को यूज कर सकते हैं। लाइंग इज योर हैबिट, झूठ बोलना तो तेरी आदत है, है ना। इसका गजब सा यूज जो आपने आज सीखा इस वीडियो के अंदर। तो इस तरह के आप सेंटेंस बना सकते हैं gerund. बस दो बातें याद रखनी है, सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट के रूप में ये होगा, और आपको पता है सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट ही नाउन होते हैं, सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट ही नाउन होते हैं, और नाउन ही सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट होते हैं, और जब सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट नाउन होते हैं वही gerund का काम करते हैं अगर वर्ब में आईएनजी लगी हो तो। ध्यान रखना सेंटेंस के फ्रंट में। इस तरह से आप इनको बना सकते हैं। This is called gerund. अब आई होप कि आपको gerund समझ में आ गए होंगे। अब मैं आपको present participle बताता हूं कि इसकी पहचान कैसे होती है। अगर किसी सेंटेंस के अंदर आए नाचते हुए, पढ़ते हुए, खेलते हुए, ऐसी हिंदी के सेंटेंस में अगर आपको ऐसे शब्द बोलने पड़ जाएं तो आप समझ जाइए कि आप एडजेक्टिव के रूप में यूज करेंगे किसी वर्ब को आईएनजी के साथ। सबसे पहली चीज, ऑब्जेक्टिव नाउन से पहले यूज होगा ये। ऑब्जेक्टिव नाउन क्या होता है उसको मैं अभी इस वीडियो में बताऊंगा, और टीचर के द्वारा बहुत ज्यादा फेमस है। टीचर्स ग्रामेरियंस होते हैं, उन्होंने जस्ट ये बोला है कि present participle ना बस यही सेंटेंसेस होते हैं, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। present participle मेरे अकॉर्डिंग और पूरे हिंदुस्तान के सभी लोगों के अकॉर्डिंग जितनी भी वर्ब है जिसमें आईएनजी लगी है उसी को ही present participle बोलते हैं। बट कुछ टीचर्स ने इसको बड़ा फेमस कर दिया, उन्होंने कहा सिर्फ ऐसे सेंटेंस ही present participle participle होते हैं, बट बुक्स में ऐसा कुछ कहीं नहीं लिखा हुआ, राइट। तो इस सेंटेंस को देखें कैसे। जैसे मान लीजिए मैं लिखूं कि <clears throat> मैंने देखा, मैंने देखा आई सॉ, राइट, मैंने देखा, वर्ब की सेकंड फॉर्म लगी है, आई सॉ, मैंने देखा एक नाचती हुई लड़की, आया ना, मैंने एक नाचती हुई लड़की देखी, तो आई सॉ अ डांसिंग। अब देखो यहां पे भी तो वर्ब में आईएनजी आ गया ना, यहां पे वर्ब में आईएनजी आ गया, लेकिन हिंदी क्या बन रही है? अब मैं ये नहीं बोलूंगा नाच, नाचना लड़की या नाचनी लड़की, या मैं ये नहीं बोलूंगा नाच रही लड़की, मैं ऐसा भी नहीं बोल सकता। मैं क्या बोल रहा हूं, नाचती हुई लड़की मैंने देखी, I saw a dancing girl. एक और सेंटेंस बताता हूं, हमने एक चलती हुई कार देखी। अब मैं ये नहीं बोल रहा हमने चल रही कार देखी या हमने चलनी कार देखी या चलना कार देखा, कुछ ऐसा नहीं बोल रहा। मैं बोल रहा हूं हमने चलती हुई, नाचती हुई, पढ़ते हुए, खेलते हुए, चलते हुए, हमने दौड़ते हुए दो लड़के देखे। इस तरह के सेंटेंसेस बना सकते हो आप। तो I saw a dancing girl. एक और देखते हैं, हमने चलती हुई कार देखी, हमने यानी कि वी, हमने देखी, वी सॉ आ, और हमने क्या बोला, we saw a running car. अब इस तरह से देखिए हमने क्या लगाया, वी सॉ, हमने देखी, अ रनिंग कार, एक चलती हुई कार। अब यहां पर आप देखिए ध्यान से, ऑब्जेक्टिव नाउन से पहले ये रहा आपका नाउन। नाउन तो पता ही है ना क्या होता है, इस दुनिया की जो भी वस्तु जिसको आप अपनी आंखों से देखते हो और उसका कोई नाम हो, दिस इज कॉल्ड नाउन, वही नाउन होता है। अब यहां पर कार, कार को आप देख भी सकते हो और इस दुनिया में कार किसी वस्तु का नाम है तो वो एक नाउन हो गई। नाउन से, ऑब्जेक्टिव नाउन से पहले, और आपको भी पता है मेन वर्ब के बाद जो भी आपका सब्जेक्ट के अंदर मेन वर्ब, हेल्पिंग वर्ब के बाद मेन वर्ब, मेन वर्ब के बाद जो कुछ भी आपका आता है वो सारा क्या होता है, ऑब्जेक्टिव पार्ट होता है। तो ये ऑब्जेक्टिव नाउन से पहले आ गया, देखो ऑब्जेक्टिव नाउन से पहले रनिंग कार, राइट। एक एग्जांपल और बताता हूं मैं आपको, जरूरी नहीं है कि ऑब्जेक्टिव नाउन हो, ये सब्जेक्टिव नाउन भी हो सकता है। जैसे मैं बोलूं कि सेंटेंस बताता हूं, देखो मान लो मैं लिखूं rising, rising sun, rising sun looks, present indefinite tense के सेंस में यूज कर रहा हूं। राइजिंग सन, अब राइजिंग सन मतलब क्या होता है, राइजिंग मतलब उगता हुआ, उगता हुआ, तो उगता हुआ सूरज लगता है, लुक्स, और उसके बाद मैंने क्या लिखा, लुक्स ब्यूटीफुल। अब आप देख रहे हो क्या लिखा है, तो उगता हुआ सूरज खूबसूरत लगता है, उगता हुआ सूरज, उगता हुआ सूरज। यहां पर था चलती हुई कार, यहां पर था नाचती हुई लड़की, पढ़ते हुए, खेलते हुए, नाचते हुए, इस तरह के आपकी वर्ब के साथ साउंड आता है ना, वो आपका होता है present participle और एडजेक्टिव के रूप में यूज होता है। अब एडजेक्टिव क्या होता है, संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताने वाले ही तो होते हैं क्या, एडजेक्टिव। जैसे गर्ल, गर्ल क्या है, नाउन, गर्ल की विशेषता बता रहा है, नाचती हुई, उसका एक स्टेट बता रहा है। क्या बता रहा है, एक, एक स्टेट बता रहा है, स्टेट, स्टेट है मतलब वो गर्ल कैसी थी, नाचती हुई। कार कैसी थी, कार चलती हुई, दौड़ती हुई। और सूरज कैसा था, उगता हुआ। देख रहे हो आप, सेंस समझ रहे हो। इस तरह के सेंटेंसेस जो होते हैं हमारे एडजेक्टिव के रूप में यूज होते हैं। वर्ब के साथ आईएनजी होगी, चलते हुए, नाचते हुए, पढ़ते हुए। मैंने, मैंने सोते हुए दो चोर पेड़ के नीचे देखे, ये भी सेंटेंस है। तो ऐसे सेंटेंसेस आप फ्रेम करने लग जाओगे इस वीडियो को सही से समझने के बाद। वीडियो को एक बार और देख लेना और वीडियो को बहुत अच्छे से समझ जाओगे तो हर एक के दो दो तीन तीन सेंटेंसेस बना के देख लेना और रियल लाइफ में आप अपनी इंग्लिश को ना इस तरह से यूज करना, मैं गारंटी देता हूं कि आपको बहुत बड़ा डिफरेंस नजर आएगा अपनी इंग्लिश के अंदर कि ऐसे अजीबोगरीब सेंटेंस भी आप बनाने लग जाओगे। और मैंने यहीं से जब इस gerund पार्ट को सीख लिया था, जो कि ग्रामर में एक बहुत अच्छा और बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है, अगर ये समझ में आ जाए तो, अगर ये समझ में आ जाए तो आप ऐसे सेंटेंस भी बहुत अच्छे से फ्रेम करके किसी को भी इंप्रेस कर सकते हो अपनी इंग्लिश से, राइट। तो इस तरह के सेंटेंसेस आप फ्रेम करते हो। यहां पर आपको समझना है, ये है आपका present participle, जिसमें नाचते हुए, पढ़ते हुए, खेलते हुए यूज करते हैं सेंटेंसेस। यहां पर मैंने आपको बताया अभी करना, पढ़ना, खेलना मेरा शौक है, पढ़ना उसकी आदत है, हाँ, टीवी देखना तो मेरा कर्तव्य है, बड़ों का आदर सम्मान करना मेरा कर्तव्य है। और हम कई बार बोलते हैं कि अरे यार झूठ बोलना तो ना उसकी आदत है। तो ऐसे सेंटेंसेस होते हैं, ये हमारे gerund होते हैं, जिनको हम इंग्लिश में बनाने के लिए वर्ब तो होती है सेंटेंस के अंदर, लेकिन हम सोचते हैं लगाए कहां पर, सेंस नहीं बन पाती। तो आज के बाद कभी दिक्कत नहीं आएगी, ऐसे आप सेंस बना सकते हो। इस तरह से आपको ये वीडियो आई होप कि बहुत अच्छे से समझ आ गई होगी। नहीं आई दोबारा देख लीजिए, आ गई है शुरू हो जाइए आज ही इंग्लिश बोलना, क्योंकि इंग्लिश बोलने की कोई उम्र और कोई समय नहीं होता। जिस दिन आप अपने अंदर ये सोच लोगे कि मुझे ना बोलना है, आप ना डरो मत, बोल दो सामने वाले के मुंह पे, भाई मैंने बोल दिया अब तू सोच, गलत हो सही हो बोल दो। यही होती है शुरुआत करना बोलने की। आप बस बोल दो, सामने वाले को बोल मैंने तो बोल दिया, अब तू देख कि इसका मतलब क्या है, वो तू सोच मैंने तो बोल दिया। और जब आप ऐसे करने लग जाओगे ना तो आप खुद देखोगे कि धीरे धीरे इंप्रूवमेंट हो रहा है और आप एक दिन बहुत अच्छी इंग्लिश बोलोगे। बहुत जल्द मिलूंगा आपसे एक दूसरे टॉपिक के साथ जो कि बहुत इंटरेस्टिंग होगा। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, सुरक्षित रहिए। Thank you very much, have a good day.